हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे नए वीडियो में। तो आज हमने आपके साथ शेयर किया है हरे मटर के नाश्ता की रेसिपी। यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और दोस्तों, इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है। यह जो नाश्ता है ना, बच्चे बड़े सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों। तो इसे खोल के हम आपको दिखा देते हैं। इधर देखिए, जो स्टफिंग है सभी जगह एकदम अच्छे से फैला है, आप लोग देख ही रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों, इसे फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए ना आपको लेना होगा हरा मटर। तो यहाँ पे हमने मटर के ऊपर का जो छिलका होता है उसे हटा कर ले लिया है। यहाँ पे मटर को पीसना होगा, तो यहाँ पे हमने ग्राइंडर जार ले लिया है। इसी में डाल के मटर को पीस लेंगे। हल्का दरदरा सा पीसना है, बहुत ज़्यादा इसका पेस्ट नहीं बनाना है। तो इसमें थोड़ा से पानी डाल देंगे ना तो जो मटर है अच्छे से पीस के तैयार हो जाएगा हो जाएगा। बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा से ही डालना है। तो चलिए दोस्तों, इसे पीस लेते हैं ना, फिर आपको हम दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने मटर को पीस लिया है। देखिए कितने अच्छे से इसका पीस के तैयार हुआ है पेस्ट। इसको एक बर्तन में निकाल के रख लें। तो हम निकाल लेते हैं। अब दोस्तों चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे हमने अपने पैन में थोड़ा से तेल डाल के रख दिया था। तेल गर्म हो गया है तो इसमें डाल देना है एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा चटक जाए फिर इसमें डाल देना है। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं ना उसके हिसाब से मिर्ची को इसमें डालें। और यहाँ पे हमने थोड़ा से प्याज को ऐसे बारीक टुकड़ों में काट के ले लिया है, इसको भी डाल देना है। इन सभी चीज़ों को लगभग दो मिनट तक आपको ना ऐसे भून लेना है। जब प्याज हल्का से ब्राउन हो जाए फिर इसमें ऐड कर देना है बेसन। यहाँ पे जो बेसन है ना मटर को एक अच्छा सा बाइंडिंग देगा, इसे बिखरने नहीं देगा, भरने में मतलब ये निकलेगा नहीं तो सॉरी तो बेसन को भी ना ऐसे दो मिनट तक बढ़िया से भून लेना है ताकि इसमें का जो कच्चापन होता है ना निकल जाए। तो यहाँ पे बेसन की भी भुनाई हो चुकी है हमारी। फिर इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मटर को पीस के रखा था ना, इसको भी इसी में डाल देंगे। अब मटर को बेसन के साथ मतलब सभी चीज़ों के साथ मिक्स करना है और इसमें ना स्वाद के अनुसार नमक डालना है। नमक को डालने के बाद सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करना है। इन सभी चीज़ों को ऐसे पाँच मिनट तक भून लेना है ताकि जो मटर है अच्छे से पक जाए, इसमें थोड़ा सा भी कच्चापन ना रहे दोस्तों। इस तरीके से बनाएंगे ना नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है, सच मानिए। तो इसे हम इसी तरीके से इसकी भुनाई कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने जो स्टफिंग है इसके रेडी कर लिया है भुन के। तो आपको भी इसी तरीके से तैयार कर लेना है। तो इसे हम अपने इंडक्शन पर से उतार लेते हैं। यहाँ पे हमने गेहूं का आटा ले लिया है, इसमें थोड़ा से अजवाइन डालना है और थोड़ा से ही नमक डालना है। इन दोनों चीज़ों को ना ज़रूर डालें, इससे ना एक अच्छा सा टेस्ट आता है। तो मिक्स कर लें दोनों को। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे को गूंथना है।
तो बस इस तरीके से ना आपको भी आटे को गूंथना है। दोस्तों, आप जितना लचीला आटा गूंथोगे ना, उतने अच्छे से आप रोटी को बेल पाओगे, अच्छे से भर पाओगे। तो जो आटा होता है ना, इसे नरम रखना है, आटे को हार्ड ना गूंथें। तो दोस्तों, यहाँ पे देखिए हमने आटे को गूंथ लिया है, तो आपको भी ऐसे ही रेडी करना है। इसमें थोड़ा सा रख लेते हैं सूखा आटा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, बताते हैं इससे कैसे भरा जाएगा। तो यहाँ पे ना लेना है लोई, लोई को ना थोड़ा सी बड़ा साइज का ही लेना है, क्योंकि जो रोटी है हमें एकदम बड़ा से बेलना है, पूरा चकले भर का। तो इस तरीके से लोई को कर लेना है, इसमें सूखा आटा लगाकर फैला लेना है इस तरीके से। और चलिए बेल लेते हैं फटाफट से। तो दोस्तों यहाँ पे ना रोटी को एकदम बड़ा साइज में बेलना है, नॉर्मल जैसे रोटी बनाते हैं वैसे नहीं, उससे बहुत बड़ा बेलना है, चकले भर का। तो यहाँ पे देखिए हमने बेल लिया है, इस तरीके से आपको भी बेलना है ना। अब अपने स्टफिंग को इसी पे फैलाना है। तो दोस्तों आपको फैलाना कैसे है, ट्राई एंगल शेप में फैलाना है। आप लोग देख ही सकते हैं वीडियो में, देख ही रहे होंगे। और हाथ के द्वारा ना ऐसे शेप दे दें इसका ट्राई एंगल का। तो बस इसी तरीके से आपको भी फैलाना है। अब एक कॉर्नर को उठा के ऐसे चिपका देना है, उसके ऊपर ना थोड़ा सा पानी लगा दें ताकि जो आटा है ना अच्छे से चिपक जाए एक दूसरे के ऊपर, उसका जो लेयर है। और नीचे वाला भी ऐसे उठा के पैक कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसे बना लिया है, देखिए आप देख सकते हैं। इसमें ना थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर बेल देंगे ताकि अच्छे से सब चिपक जाए, छूटे ना। तो दोस्तों इसी तरीके से दो तीन बना के अपना रख लेंगे ताकि ना जो आ, मतलब नाश्ता है ना इसको सेकने में आसानी हो। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने पैन को रख दिया है। जब पैन गर्म हो जाए तो इस पे ना अपने इस पराठे को डाल देना है। जब paratha नीचे की तरफ सिक जाए, पहले एक बार ऐसे देख लेना है, अगर अच्छे से पका ना रहे तो रहने दें। तो यहाँ पे सिक चुका था तो हमने इसे पलट दिया है। अब इसे ना नीचे की तरफ ऐसे छोड़ देंगे पकने के लिए। और यहाँ पे आपको ऐसे बीच बीच पे ना चेक कर लेना है, देख लेना है नीचे से पक रहा है नहीं, ऐसा नहीं है ऐसे डाल के छोड़ दे तो वैसे ही रहने दें। तो ऊपर से ना अब इसमें ना तेल अप्लाई कर देना है, जो मतलब नाश्ता है नीचे से भी पक रहा है, पक चुका है। तो इस पर तेल को लगा देते हैं। इधर देखिए पक गया है, तो अब तेल को लगा देना है। हम रिफाइन ऑयल लगा रहे हैं, आप कोई भी ऑयल यूज कर सकते हो। अब इसको पलट के इसके ऊपर भी तेल लगा देते हैं। और दोस्तों ना यह धीरे धीरे फूलता है, एक बैग नहीं फूलता, आसानी से फूलेगा और बहुत बढ़िया फूल के तैयार होगा। देखिए आप लोग देख ही सकते हैं कितने अच्छे से फूला है और मतलब ये पक भी चुका है। और आपको ना ऐसे प्रेस करना है, पलटे की सहायता से ऐसे प्रेस कर देंगे ना तो अच्छे से पक जाएगा। और ऐसे साइड से मतलब दबा देंगे अपने तवे पे, फिर भी अच्छे से पक जाएगा, जैसे साइड में कच्चा नहीं लगेगा। तो बस इसी तरीके से ना आपको भी सारा नाश्ता बना लेना है दोस्तों। तो हमने यहाँ पे एक बना लिया है, बस इसी तरीके से अपना सारा बना लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप लोग देख ही रहे होंगे कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और दोस्तों सच मानिए खाने में भी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फटाफट से इसे बना लेते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं। तो इधर देखिए दोस्तों हमने अपने सभी नाश्ते को बना के रेडी कर लिया है। उम्मीद करते हैं आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।